प्रेरितों के कामों का वर्णन पंद्रवा अध्याए फिर कितने लोग यहूदिया से आकर भाईयों को सिखाने लगे कि यदि मूसा के रीती पर तुमारा खतना ना हो तो तुम उध्धार नहीं पा सकते। जब पौलूस और बर्नबास का उनसे बहुत जगला और वाद कि पौलूस और बर्नबास और हम में से कितने और व्यक्ति इस बात के विश्य में यरुशलेम को प्रेरतों और प्राचीनों के पास जाएं। सो मनली ने उन्हें कुछ दूर तक पहुँचाया और वे फीनिके और सामरिया से होते हुए अन्ने जातियों के मन फेरने का समच अचार सुनाते गए और सब भाईयों को बहुत आनंदित किया। जब यरुशलेम में पहुँचे तो कलीसिया और प्रेरत और प्राचीन उन से आनंद के साथ मिले और उन्होंने बताया कि परमेश्वर ने उनके साथ होकर कैसे कैसे काम किये थे। परंतु फरीसियों के पं प्राचीन इस बात के विशह में विचार करने के लिए इखटे हुए। तब अतरस ने बहुत वाद विवाद के बाद खड़े होकर उनसे कहा, हे भाईयों, तुम जानते हो कि बहुत दिन हुए की परमेश्वर ने तुम में से मुझे चुन लिया कि मेरे मुह से अन्य जात सुस्मचार का वचन सुनकर विश्वास कलें, और मन के जाचने वाले परमेश्वर ने उनको भी हमारी नाई पवित्रात्मा दे कर उनकी गवाही दी, और विश्वास के द्वारा उनके मन शुध करके हम में और उनमें कुछ भेद न रखा, तो अब तुम क्यों करते हो, कि चेलों की गर्दन पर ऐसा जुआ रखो, जिससे ना हमारे बाप दादे उठा सके थे, और ना हम उठा सकते, हाँ, हमारा यह तो निश्चय है, कि जिस रीती से वे प्रभुईश्य के अनुग्रह से उधार पाएंगे, उसी रीती से हम भी पाएंगे, तब सारी स चुपचाप होकर बर्नबास और पॉलुस की सुनने लगी, कि परमेशर ने उनके द्वारा अन्य जातियों में कैसे कैसे बढ़े चिन्न और अध्भुत काम दिखाए, जब वे चुप हुए, तो याकुप कहने लगा, कि हे भाईयो मेरी सुनो, शमौन ने बताया, कि परमे इसके बाद मैं फिर आकर दाओत का गिरा हुआ डेरा उठाऊंगा, और उसके खंधरों को फिर बनाऊंगा, और उससे खड़ा करूंगा, इसलिए कि शेश मनुष्य अर्थात सब अन्य जाति, जो मेरे नाम के कहलाते हैं, प्रभु को ढूलें, यह वही प्रभु कहता है, जो जगत की उत्पत्ति से इन बातों का समचार देता आया है, इसलिए मेरा विचार यह है, कि अन्य जातियों में से जो लोग परमेश्वर की ओर फिरते हैं, हम उन्हें दुख न दें, परन्तु उन्हें लिख भेजें, कि वे मूर्तों की अशुधताओं और व्यभिचार और गला घोटे हुँ के मांच से और लोहु से परे रहें, क्योंकि पुराने समय से नगर नगर मूसा की विवस्था के परचार करने वाले खोते चले आये हैं, और वह हर सब्त के दिन आराद नालाय में पढ़ी जाती हैं, तब सारी कलीसिया सहित प्रेरतों और प्राचीनो को अच्छा लगा कि अपने मेंसे कई मनुश्यों को चुनें, अर्थात यहूदा जो बरसब्बा कहलाता है, और सिलास को जो भाईयों में मुखिया थे, और उन्हें पौलूस और बरनबास के साथ अंताकिया को भेजें, और उनके हाथ यह लिक भेजा, कि अंताकिया और जो अन्य जातियों में से हैं, प्रेड़तों और प्राचीन भाईयों का नमस्कार, हमने सुना हैं कि हम में से कितनों ने वहां जाकर तुम्हें अपनी बातों से घबरा दिया और तुम्हारे मन उलट दिये हैं, परंतु हमने उनको आगया नहीं दी थी, इसलिए हमने एक च जिन्होंने अपने प्राण हमारे प्रभुईश मस्य के नाम के लिए जोखिम में डाले हैं, और हमने यहुदा और सिलास को भेजा है, जो अपने मुह से भी ये बातें कह देंगे, पवितरात्मा को और हम को ठीक जान पड़ा कि इन आवश्यक बातों को छोड़ तुम पर और बोज न डालें, कि तुम मूर्तों के बली किये हुऊं से, और लोहु से, और गला घोटे हुऊं के मास से, और व्यभिचार से परे रहो, इन से परे रहो, तो तुम्हारा भला होगा, आगे शुभ। फिर वे विदा होकर अन्ताकिया में पहुँचे, और सभा को इखटी करके वे उन्हें पत्री दे दी, और वे पढ़कर उस उपदेश की बात से अती आनन्दित हुए, और यहुदा और सिलास ने जो आप भी भविश गत्ता थे, बहुत बातों से भाईयों को उपदेश द बरनबास अन्ताकिया में रहे गए और बहुत और लोगों के साथ प्रभु के वचन को उपदेश करते और सुसमचार सुनाते रहे। कुछ दिन बात पॉलुस ने बरनबास से कहा कि जिन जिन नगरों में हमने प्रभु का वचन सुनाय था आओ, फिर उनमें चल कर अपने बायों को देखें की कैसे हैं, तब बरनबास न यहनना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेने का विचार किया, परन्तु पॉलुस ने उसे जो पंफुलिया में उनसे अलग हो गया था और काम पर उनके साथ न गया, साथ ले जाना अच्छा न समझा, सो ऐसा टंटा हुआ कि वे एक दूसरे से अलग हो गये, और बरनबास मरकुस को लेकर जहाच पर कुपरुस को चला गया, परन्तु पॉलुस ने सिलास को चुन लिया, और भाईों से परमेशुर के अनुग्रह पर सौपा जाकर वहां से चला गया, और कलिसियाओं को स्थिर करता हुआ, सूरिया और कि किया से होते हुए निकला.